Hello civil engineers, myself Sandeep Singh Professional Estimation and Billing Engineer और आप सभी engineers के लिए corporate tenner एंगिनिएर्स में आप सभी का reinforce training students for civil engineers के digital platform पर ऐसागत करता हूँ और आज मैं आपके साथ discuss करूँगा कि live project drawing के थुढ़ एक्सल सीब पर exqravation में की समान। कंस्ट्रक्शन साइट पे फुटिंग को कास्ट करने के लिए जो हम एक्सकाविशन पिट खोदते हैं उसकी कॉइंटिटी कैसे निकलती है वो आज हम एक्सल सीट पर देखेंगे इसके प्रीवेस सेशन में मैंने आपको डिसकस किया था कि दो इसके प्रोजेक्ट ड्रोएंग के ध्रो आपका एक्सकाविशन किस तरह से किया जाता है एक मैनुली मैंने आपको फंडमेंटल बताया है तो आप हमारे यीट्यूब चैनल रिइनफोर्स ट्रेंडिंग इस्ट्यूट फोर सिविल इंजिर्स पर जाके देख सकते हैं यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज आपको से लाइक करिए अपने फ्रेंड्स के साथ सेर करिए और आपने अभी तक हमारे चैनल देखते हैं क्योंकि हमें an ARDkyt तो फूटिंग का जचांछ देखेंगे तो यहां पर आपको दिया हुआ है यह आपको पूरा फूटिंग का सेजिव दे रख्खा है इसमें आप दियान से देखें तो आपको पता चले कर इसमें कितनी फूटिंग दे रख्खी है आपको 3 पुटिंग दे रखxic है आपका जो पहला फूटिंग फटिंग वह क्या है आपका IAप को आपको London फूटिंग दे रखिए उसको आपको LEN Can A Petra 3, 2000 तो इसको आप 3, 400 N वहल सकती है नेज़े स्का प सब्सकोरन की हिए इसका Jvern कितना e traveling यहां पर excavation के लिए हमें सिर्फ length और breadth ही चाहिए, हम footing का depth नहीं ले रहे हैं, क्योंकि जो आपका excavation होता है, वो आपका national ground label से होता है, तो आपका footing का depth मैटने नहीं करता है, तो यह जो footing का schedule है, इस footing को schedule को देख के हमें क्या पता चल रहा है, हमें यह पता चल रहा है कि इस project मे हमें 3 footing है, F1, F2 है और आपका F3 है, लेकिन यहां पर हमें यह पता नहीं चल रहा है कि इस project में F1 footing कितने नंबर है, आपका F2 footing कितने नंबर है, F3 footing कितने नंबर है, यह सब चीजें हमें पता नहीं चल रही है, तो सबसे पहले हमें यह देखना होगा, कि इस project में जो आपक आपको detail मिल जाएगा कि किस तरह से चीज़ां होती हैं किस तरह से footing को count करते हैं वो आप अभी discuss करेंगे तो यह देखेंगे यहाँ पे आप यह आपको footing का layout plan दे रखा है जो आपकी footing होती है उसका जो center line layout plan होता है वो आपको यहाँ पे यह दे रखा है तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे footing को count करेंगे कि कौन सा footing आपका कितने number दे रखा है आप footing को कैसे count करते हैं बहुत सारे projects होते हैं बहुत सारे drawings होती है जहाँ पे आपको footing दिया रहता है कि कौन सा फुटिंग कितने अंबर है लेकिन यहाँ पे नहीं दिया है तो हमें count करना होगा तो आप सीखिए कैसे count करते हैं तो count करने के लिए आपके 2-3 methods हैं जिसके तो आप count करते हैं मैं आपको सबसे सस्ता और संदर तरीका बताता हूं कि किस तरह से चीजे counting होती है आप grid wise count करेंगे तो प्रोजेक्ट में बहुत सारी footing होती है अधि आपका एक भी footing miss हो गया तो आपकी quantity ऊपर नीचे हो जाएगी त प्रोजेक्ट का कोस्ट भी ऊपर नीचे हो जाएगा तो एक भी footing skip नहीं होना चाहिए इसके लिए क्या करिए आप grid wise counting करिए या तो आप horizontal grid wise footing को count करिए या फिर आप vertical grade wise count करिए तो सबसे अच्छा तरीका यह है कि आप horizontal grade wise क्या करिए पूटिंग को count कर लिजे और vertical grid wise footing को cross check कर लिजे अगर दोनों से हम आती है तो आपने सही calculation किया है तो यहां पर देखेंगे हम लोग क्या कर रहे है और horizontal grade wise footing को count कर रहे है यहां पर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा यह आपको दे रहा है greatest यह आपका क्या है horizontal grade है first तो इसके wise हमनों क्या कर रहा है so we should run foot फूटिंग कितने नमबर दे रखा है, तो यह आपको देखेंगे यह आपका first f1 footing है, और यहाँ पर यह f2 footing है, f2 footing है, और आपको आखरी में एक f1 footing दे रखा है, clear? इसके बाद आप देखेंगे जो आपका first grade इसमें सिर्फ आपकी 2 f1 footing है, next आप जाएंगे grade 2 में, तो grade 2 में भी आप देखेंगे तो आपको क्या मिलेगा? Grid 2 में आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, यहाँ पे आपको यह F2 फुटिंग दे रखा है, F3 फुटिंग दे रखा है, आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा यह देखेंगे जो आपका grade 3 उसमें भी आपको क्या दे रखा है दो F1 footing दे रखा है एक आपका A grade पे है दूसरा भी आपका symmetry का हले A grade पे है तो यहां से आप देखके पता कर सकते हैं कि इस project में जो आपकी F1 footing है वो कितन नंबर है 4 नंबर है हम यहां पर corner में mention कर लेते हैं कि F1 footing है वो कितना है आपका आपका F1 footing है वो कितना है 4 नंबर है तो इसी तरह से आपको बांकी footings भी count करने है आपका F1 footing 4 नंबर इसके बद आपको क्या आता है F2 footing तो आप इसी तरह से horizontal grade वाइस F2 footing को count कर लीजे तो आप यह देखेंगे जो आपको first grade है उसमें आप यह देखेंगे पहला F2 footing यह दे रखा है आपका first grade में आपको यह first F2 footing दे रखा है यह आपको first F2 footing दे रखा है यह आपको second F2 footing दे रखा है यहाँ पर आपको एक F2 footing आपको starting में दे रखा है और एक F2 footing आपको end में दे रखा है तो second grade में भी आपको 2 F2 footing दे रखे हैं इसके वद हम जाएंगे next 3 grade में 3 grade में देखेंगे तो आपको 4 F2 footing दे रखे हैं यह आपका first है यह आपका second है यह आपका third है और यह आपका fourth है clear तो यहाँ पे आप count कर सकते हैं कि आपकी जो F2 footing है वो कितनी है, 4 उपर है, 2 बीच में है वो 4 नीचे है, total आपकी 10 F2 footing है आपकी total क्या है 10 F2 footing है, इसके वार next आटा है आपका क्या है, F3 footing, तो यहाँ पे आप F3 footing देखेंगे यह आप देखेंगे, यह आपका क्या है, 1st F3 footing है आप देखेंगे, जो आपका 1st grade है, वो पूरा फिलोच का है 1st grade में कोई भी आपका F3 footing नहीं है 2nd grade में F3 footing है यह आपका 1st है यह आपका 2nd है यह आपका 3rd है और यह आपका 4th है तो आपको जो 2nd grade है इसमें 4th F3 footing दे रखी हो और जो आप 3rd grade देखेंगे तो उसमें आपको पता चलेगा कि पूरा grade आपका फूल हो गया उसमें आपकी एक भी F3 footing नहीं है तो यहां से आप देख सकते हैं कि इस project में जो आपकी F3 footing है वो कितनी है आपकी 4 F3 footing है clear? तो आप इसको mention कर दीजे जो आपकी F3 footing है वो कितनी है आपकी 4 है तो यहां पर आप देख सकते हैं इस project में 4 F1 footing है आपकी 10 F2 footing है और 4 F3 footing है तो इस तरह से आप footing को count कर सकते हैं यदि आपको drawing में नहीं दिया है वैसे तो mostly drawings में दिया रहता है अगर नहीं दिया है तो आप इस तरह से count करिए तो आपका एक भी footing footing skip नहीं होगा आप horizontal grade wise पहले footing को count कर लेजिए यदि आप cross check करना चाहते हैं तो वर्टिकल grade wise cross check कर लिए दौनव एक कॉल आएंगी तो मतलब आपने सही calculation किया है clear तो यह हमारा footing footing count हो गया कि कौन सा putting कितने number दिया है अब हम इसको excel में put कर देंगे तो आपका analysis हो जाएगा चलिए फिर आँगे हम इसको excel में put कर दें यहां पर देखेंगे आपको footing का dimension भी देख लेते हैं यह देखेंगे पहले हम इसमें serial number डालते हैं वान टू और यह आपका थुरी तो इसमें footing description डालेंगे यह देखेंगे जो हमारा f1 footing है वो कितना use हो रहा है अभी हमने calculate किया है और दूसरा क्या है आपका 10 number है और तीसरा क्या है आपका phone number है तो F1 footing phone number use हो रहा है, F3 footing आपका phone number है, जो F2 footing है वो आपका 10 number, इन तीनों को add करेंगे, तो आपका क्या आजाएगा, total 18 आजाएगा, means जो हमारा G plus 2 study को project है, उसमें total आपकी 18 footing use हो रहे हैं, तो इस 18 footing को cast करने के लिए हमें कितना excavation करना पड़ेगा, उसी चीज़ का भी हम analysis कर आपने वाले हैं, तो इसके वाद हमारा जो next option आता है, वो क्या आता है, footing length का आता है, हम यहाँ पर data input करेंगे, footing length डालेंगे, और आपका footing breath डालेंगे, तो footing length और footing breath आप, जो आपको footing का schedule दे रखा है, drawing में, वहाँ से आप देख सकते हैं, तो यह देखेंगे, आप, यह starting में भी बदाईती है, आप एक बार और देख लिए जो तो चीज़ें, आपको doubt में नहीं जाएंगे, यह देखेंगे, आपका F1 footing है, वो आपका 2 meter by 2 meter का दे रखा है, आपको F2 footing है, वो भी आपको 2.2 meter by 2.2 meter का दे रखा है, और जो आपकी F3 footing है, वो भी आपको 2.4 meter by 2.4 meter की दे रखिए, इसको आप Excel में इंपूट कर दीजिए, तो हम इसको Excel में इंपूट करते हैं, यह देखेंगे, आपका length कितना है, 2 meter का है, और आपका breadth भी 2 meter का है, इसके बाद आप F2 footing में जाएंगे, तो F2 footing का जो length है, वो 2.2 meter का है, जो breadth है, वो भी आपका 2.2 meter का है, इ उसके बाद आपके आएगा depth from NGL, क्योंकि जो हम excavation करते हैं, वो NGL से करेंगे, तो उसके लिए हमें depth लिखना पड़ेगा, NGL से कितना होगा, वो आपको drawing में दिया हुआ है, यह देखेंगे, यह आपको पूरा cross section दे रखा है, यहाँ आपको पूरा cross section दे रखा है, यहाँ यह आपका क्या है, NGL है, यह sign भी so कर रहा है, 0 से, कि आपका यहाँ पर radius level क्या है, 0 है, clear, अब यहाँ से हमारा excavation होगा, तो कितना excavation होगा, वो देख लीजे, आपके NGL से जो depth दे रखा है, वो कितना दे रखा है, minimum 1.5 meter दे रखा है, कहां तक का दे रखा है, वो भी देख है, उसके bottom तक का आपको इन्होंने depth दे रखा है, कितना दे रखा है, 1.5 meter दे रखा है, यह देखिए, NGL से लेके PCC के bottom तक आपको यह depth दे रखा है, कितना दे रखा है, 1.5 meter दे रखा है, इस cross section आप ध्यान से देखेंगे, तो आपको समझ में आएगा, सबसे पहले आपको इसमें क्या दे रखा है, stone swalling दे रखा है, यह देखेंगे, सबसे जो नीचे चीज आ रही है, वो हमारी क्या stone swalling है, आपको कितना आ रहा है stone swalling, आपको 1500 mm का stone swalling आ रहा है, आप directly PCC को soil की उपर cast नहीं कर सकते हैं, तो हम इसके लिए क्या करते हैं, कि stone swalling प्रोवाइड करते तो यहाँ पर आपका stone swalling आ रहा है, देट समयों का उसके बाद आपकी PCC आ रही है, उसके बाद क्या आ रहा है हमारा PCC आ रहा है, तो यह आपको PCC दे रखा है, PCC कितना आ रहा है हमारा, PCC आ पको 100 mm का PCC आ रहा है, 1-2-4 का 100 mm का PCC आ रहा है, means M 15 ग्रेड का आपको पूरा स्ट्रक्चर दे रखा इसके ऊपर से आपका यह नेक कॉलम आ जाएगा यह देखेंगे यह फुटिंग के टॉप से प्लिंध्विम के टॉप तक हम लोग नेक कॉलम का कंसिडरेशन करते हैं तो यह आपका नेक कॉलम आ जाएगा लेकिन जो उसमें एक्सकाविशन ग्राउंड लेवल से इतना एक्सकाविशन होगा आपका तो जो एक्सकाविशन का जो डैफ्थ हो कितना हो जाएगा यह आपका एक्सकाविशन का डैफ्थ हो जाएगा यहां से लेके पूरा नीचे तक है जिसमें आपको यह बन पॉइंट फाइब मीटर दे रखा है ने से लेखे PCC के बॉटम तक और इसके बाद आपका ये 150 mm का स्टॉन स्वालिंग और आ जाएगा 150 mm का आपका ये स्टॉन स्वालिंग और आ जाएगा किलियर अगर आप 1.5 मीटर प्लस 0.15 एड करेंगे तो आपका excavation का जो depth है वो निकलाएगा किलियर तो आपको ये 1.5 मीटर ये दे रखा है और 0.15 मीटर ये दे रखा है दौनों को याड करेंगे तो आपका excavation का depth निकलाएगा इसके वद हमें क्या चाहिए excavation का length भी चाहिए तो excavation का length कैसे निकलेगा मैंने आपको लास सेशन में बताया था कि जो हम excavation consider करते हैं वो footing के face से आपको 300 mm extra मिलता है आपको जो working space मिलती है as per the norms of CPWD वो आपको footing के face से 4 और आपको 300 mm extra मिलता है तो आप 300 mm extra ले लीजिए और excavation का length भी निकालेजिए यह footing का face दर्ख है यहां से 300 mm आपको इस साइड और आपको 300 mm इस साइड मतलब वो चारों साइड यह आपको मिलेगा extra means जो आपकी working space है वो क्या है आपकी 300 mm और जो आपकी जो working space होती है वो आपकी footing के depth के उपर depend करती है है sorry footing के depth के उपर नहीं आपका NGL से कितना depth है यह आपका जो depth 1.5 meter तक है तो उसका कुछ extra space होगा यह आपका depth नीचे जाता है 1.5 meter से तो उसका कुछ अलग आपका working space होगा लेकिन यहां पर almost आप देखेंगे 1.5 meter आपका NGL से depth है तो उसके लिए हम लोग 300 mm extra space consider कर रहे हैं as per norms of CPWD तो यह आपका 300 mm working space हो गया footing के face से 4 और जब आप यह पूरा add कर देंगे तो आपका क्या निकलाएगा excavation का length निकलाएगा यहां से आप यह पूरा excavation का length निकल सकते हैं यह देखेंगे यह पूरा excavation का length आएगा जो भी यह आपको क्या footing का length हो जाएगा यह आपका क्या footing का length हो जाएगा तो 300 mm प्लस footing का length प्लस 300 mm करेंगे तो आपका excavation का length आजाग इसी तरह से आप excavation का breath निकाल सकते यह चीज मैंने अपने last session में discuss किया आप वहाँ जाकर detail में देख सकते हैं यहां पर मैंने सिरफ एक आपको overview दिया हुआ है clear तो यहां पर आप चीजे देखेंगे आप जो भी चीजे उसको आप excel में input कर दीजे आप सबसे पहले यह डालिए कि आपको NGL से depth कितना दे रखा है जो कि आपको 1.5 मीटर है और stone swelling दे रखा है आपको 150 अम का क्योंकि stone swelling तक आपको excavation मारना पड़ेगा तो इसको डाल दीजे अक्सल स्वीट में यह देखेंगे आपको जो NGL से depth दे रखा है वो कितना है आपका 1.5 मीटर है और आपका stone swelling का depth है वो कितना दे रखा है 150 अम दे रखा है 0.15 तो हमने यहाँ पे डाल दिया है अब इसके बाद आपका astra space कितना हो गगा astra space में आपको कई वार बता चुका हूं आपका 300 mm होता तो हमने यह 0.3 डाल दिया यहाँ पे अब इसके बाद हमें क्या निकालना है excavation का length निकालना है तो excavation का length क्या से निकलेगा आप यहाँ पर प्रेस करिए एक को प्रेस करने के बाद आप astra space लेखिए 0.3 प्लस आपका footing का length जो की कितना दे रखा है 2 मीटर दे रखा है और प प्लस आपका footing का breadth कितना है 2 मीटर है प्लस आपका astra space कितना है 0.3 मीटर है तो यह आपका excavation का breadth निकलाएगा जो की same आएगा क्योंकि आपका square footing है next यहाँ पर देखेंगे आपका excavation depth तो excavation depth निकालने के लिए जो आपको NGLC depth दे रखा है कितना दे रखा है 1.5 मीटर दे रखा है excavation breadth और into excavation depth तिनों को multiply कर दीजे तो यहाँ पर देखेंगे आप equal press करिए excavation length 2.6 into excavation breadth 2.6 और into आपका depth excavation का 1.65 मीटर तो यह आपका निकलाएगा कितना है 11.15 मीटर क्यों means आपका जो F1 footing है उसको cast करने के लिए हमें 11.15 मीटर क्यूब excavation करना होगा यह सिर्फ एक footing के लिए हम लोग यहाँ पर इस project में 4 F1 footing यूज कर रहे हैं तो multiply कर दीजे एक footing के लिए कितना हो रहा है 11.15 और इस project में आपको कितनी F1 footing है तो हमने multiply कर द 2-meter cube excavation करना होगा तो यहाँ पर आप देखेंगे जो आपका first row है तो first row में हमने अपना formula set कर दिया है excel की यही खूबी होती है कि आपको पूरा analysis नहीं करना होता है आप एक बार formula set कर दीजे चीजां को drag कर दीजे तो आपका analysis हो जाता है तो आपका जो first row है उसमें हमने क्या कर दीजे अपना formula set कर दीजे और इसके बाद जो भी specifications थे वो हमने यहाँ पर लिख दिये हैं आपका footing का description है number of footings है footing का length है footing का breadth है वो हमने यहाँ पर mention कर दिया है drawing को देखकर और बागी चीजों को आप drag कर दीजे तो आपका analysis अलेड़ी हो जाएगा यहाँ पर देखेंगे और इसके बाद हम अल्रेड़ी formula लगा चुके हैं तो यहाँ पर देखेंगे आपका excavation length निकलाएगा सभी के लिए इसके बाद आपका excavation का breadth आजाएगा सिर्फ आपको drag करना है क्योंकि हम अल्रेड़ी formula set कर चुके हैं और यह आपका excavation का depth आजाएगा और यहाँ पर हम यह volume निकाल लेंगे और यह आपका total volume आजाएगा कि देखेंगे कितनी फटाफट calculations होती है क्योंकि हमने first row में आपका यह formula set कर दिया था और आपके specifications लिख दिये तो उसके बाद सिर्फ चीज़ें आपको drag करना ही होती है सारा analysis हो जाता है तो यह देखेंग का footing का site पर casting करने जाएंगे तो उसके लिए सबसे पहले आपको excavation pit खोदना पड़ेगा तो उसके लिए आपको कितना excavation करना पड़ेगा यह हमने पूरा analysis किया हुआ 18 footing को construction site पर cast करने के लिए आपको यह देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है आपको कितना आएगा 233.38 meter cube आपको excavation करना पड़ेगा जितनी भी individual footing से आप सभी का total volume यहाँ पर add करेंगे तो कितना आएगा 233.38 meter cube आएगा means 18 footing को construction site पर cast करने के लिए आपको 233.38 meter cube पहले excavation मानना पड़ेगा उसके बाद ही चीज़ें आप कर पाएंगे तो यहाँ पर मैंने आपको बहुत ही detail में सम समझ में आया हो तो प्लीज आप इस वीडियो को like करिए अपने friends के साथ fellow civil engineers के साथ इसको share करिए और आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आप हमारे YouTube चैनल reinforce training institute for civil engineers को subscribe करिए तो आपको इसी तरह से quality content मिलता रहेगा ओके thank you so much and see you in a next video